आप सभी को फता ही है कि हमारे साथी ने एक अति पिछरा के बेटा को पीठ में खंजर भोगने का काम किया ऐसे समय पर जिस समय में हमारे पास कोई विकल्प नहीं था ऐसे समय में इंडिये ने हमें गले लगाया जक्मों पे मलम लगाया और 11 सीट और एक MNC देने का देने लिया इसके लिए मैं तहए दिल से धन्यबाद देता हूँ हमारे देश के मानिये परधान मंत्री स्री नैंद्र मोदी जी को गरव मंत्री स्री अमिस्ता जी को भाट्से जन्ता पार्टी के राष्टी अध्यर स्री जेपी नटा साहब को और मानिये नितिस कुमार जी को कि उन्होंने हमें सहरा दिया है और हम लोगोंने पुरे बिहार में अपने पार्टी के और से चुनाव लगने के लिए मैदान मोद्रे हैं हमारे कई साथी सेखपूरा में, मुंगेर में, नवादा में, नालंदा में ऐसे कई जिला में हमारे साथी जो पहले से तयारी करके रखे थे उनको चुनाव लडने का मोका नहीं मिला उसके लिए मुझे काफी अफसोस है क्योंकि पहले चरण का लिष्ट बन चुका था उसके बाद हम एंडिये गटवंदन में आएं तो इसके लिए हमें बहुत सारा तक्रीब का सामना करना परा उसके बाद हमने निरने लिया था कि मैं चुनाव नहीं लड़ूगा मैं MLC के जड़िये जाऊंगा लेकिन कई ऐसे सीट पे हम कोसिस किये कि हमारे समाज के लोगों को हम चुनाव लड़ाएं बहुत हद तक बहुत सारे साथी को लड़ाएं कुछ ऐसे साथी को नहीं लड़ा पाएं और फिर मैंने निरने लिया कि मैं खुद चुनाव लड़ता हूँ चिम्री बक्तियाफूर विधान सवाथ छत्र से और कल मेरा नमनकन है और मेरे पास जो MLC का सीट है उनको हम अपने पार्टी में जो मेहनत की हैं खास करके अति पिछरा में नुनिया समाज के साथ ही जो है निसा समाज का ही पार्ट है अंग है मैं निर्ने लिया हूँ कि हमारे पार्टी से जो MLC का जो सीट होगा वो नुनिया समाज को ही दिया जाएगा चुनाग के पाद दिया जाएगा जिसमें कई नाम होते हैं जिसमें से श्री असोग चोहान जी है जो सेकपूरा से है, श्री पप्पु चोहान जी है सेकपूरा से है, श्री सतीष चोहान जी नवादा, श्री मितलेश चोहान जी नवादा, श्री पिरेंदर चोहान जी नवादा, श्री संभू चोहान जी नवादा, श्री ससी चोहान सेकपूरा, श्री सपनायन चोहान सेकपूरा, श्री हरिश, हरिशंद्र महतो बैसाली, श्री बालमुकुन चोहान चपरा, श्री सर्वन महतो चपरा, अभधेस महतो चपरा, श्री सतेंदर महतो चपरा, श्री ओम परकास महतो मजपपूर, श्री हरेडाम महतो पुर्वी चंपारण, श्री रगुत नात महतो मझपपूर, श्री बिनोद महतो मझपपूर, श्री फुल्देब महतो मझपपूर, श्री असुक महतो छपरा, श्री अजे महतो छपरा, श्री गोरक नात चोहान जी पच्छवी चंपारण, श्री रामाधीन चोहान नावादा श्री सुबो लाल चोहान नवादा श्री नवल किसो चोहान जी नवादा श्री नकूल चोहान जी गया इसी साथी में से 25 शपिस साथी है एक दो नाम अभी छूट गया रहेगा तो इसी में से किसी एक तो हम MNC देने का हमारे पाटी ने ने लिया है और हमने सभी समाज को लोगों को ध्यान में रखते हुए हमने बकसर में बरंपूर बिधान सबाच्छेतर से श्री जय नारान चोधरी जय राच चोधरी जी को अति पिछला समाज से उनको हमने टिकर देने का काम किया है मदवनी जिला से सुमन कुमार महाज से पिछला समाज से है उनको हमने टिकर देने का काम किया है अली नगर से स्री मिस्रिलाल यादर जी पिछला समाज से उनको हमने टिकर देने का काम किया है मजपपूर में सहय गन से स्री राजु कुमार सिंग जी को हमने टिकर देने का काम किया है सारण में बनियाफूर से सिरी बिरेंद्र कुमार ओजा जी को समान्य वर्थ से उनको टिकर देने का काम किया है गोरा बराम से सिरी मतिस सवरना सिंग जी को हमने टिकर देने का काम किया है सुगोली से स्री राम चंदर सहनी जी को टिकट दिया है सिम्री बक्तियारपूर से मैं सुताफ मुक्य सहनी चुनाव लग रहा हूँ किसन गंज से बहादुर गंज छेतर से स्री लखन लाल पंडित अति पिछरा समाज से कुमार समाज से है उनको टिकट हमने देने का निरने लिया है कठ यार से बल्राम पूर से स्री वरुन चाग जी को हमने टिकट देने का काम क्या समानेवर्च नहीं है हर जाती धर्म को ध्यान में रखते हुए हमने चुनाव लड़ा है इसमें से कोई भी एक भी बेक्ति हमारे परिवार से नहीं है ये परिवार की पार्टी नहीं है ये बिहार की जनता का पार्टी है हमेशा हम ध्यान रखेंगे कि बिहार के हर जाती धर्म को कैसे बिहार में आगे बढ़ाया जाए बिहार के 12 करोड जनता को आगे बढ़ाने का क कि यह समाज को जल्दी कोई पूछ नहीं रहा विहार में तो हम चाहेंगे कि हम लोग हमेशा ध्यान देने का काम करेंगे इसके लिए तमाम साथी को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं कि आज कल मैं नमिनेशन के लिए जा रहा हूं और फिर विहार में हम लोग चुनाप बनने के लिए जा रहे हैं और आज मैं पूरे विहार से, यूबा से खास करके अफिल करूँगा कि आज विहार में आरेंडी करने की समय नहीं है आज की तारिक में बिहार में अगर किसी एक बेक्ती को विहार के मंत्री का कुर्सी सोपना चाहिए तो मान्ये नितिसकुमार अपना अनुभव से मेहनत से आज जितना बहार निकाले हैं मेरा पूरा विश्वास है कि अभी अगर हम आरे नी करते तो हमारा बिहार फिर से गठे में चला जाएगा तो इसलिए अभी हम लोग अपना त्याग करके हम लोगों को बिहार के भविष के बारे में सोचना है एक ग्यारा उमिदवारों भी लिश्ट आपने जारी की है जो आपका राजनीती सफर है उसमें आप हमेंसा दलित और अकलियत मुसलमानों की बात करते आएं आपको कंडिरेट नहीं मिला या बीजेपी की रहा पर है एक भी माइनटी से इसमें उमिदवार नहीं है देख करना था उसी अनुकुल हमने सब को ध्यान बढ़ते हुए हमने चुनाव शीट लडाने का काम किया है और पार्टी में सिप आरेंडी करने के लिए चुनाव नहीं लडाया जाता है अब मैंने निरने लिया हमारे पार्टी ने कि चुनाव जीतने के लिए हमने अच्छे उम में के और ब्याइफी पार्टी के कर्aş करता बनके न वहां पे चुनाव लड़ेंगे और चुनाव जीतने भी बिधाइक होंगों जितने भी साती हैं चुनाव मैधान में सब फार्टी का कार्च करता बन चुए है और मजगूत इसे बिए पार्टी को आगे बरहाने के लि सब्सक्राइब लोगों को लाट को देखा जाता है लेकिन पुछ साथी अगर दीन में सपना देख रहें तो वह सपना मुवारथ हो प्रफिक है बड़ी बड़ी बाते हैं जिनों ने चैलेंज किया है उनको मैं चैलेंज करता हूँ कि मैं सिम्री बक्तियारपुर में चुनाब लग रहा हूँ आप वहाँ पर आजाईए चुनाब लग के दिखा दीजिए और अभी का अलावा दोजार पचीस में भी मैं चैलेंज करके रखता हूँ कि अभी अगर नहीं कर पाते हैं तो दोजार पचीस में आके वहाँ से चुनाब लग के दिखाईएगा धन्यवाद